Strong mindset is everything. जब आपका माइंडसेट कमजोर हो जाता है तो आप भी कमजोर हो जाते हैं, और जब आपका mindset स्ट्रांग है तो आप भी स्ट्रांग हो जाते हैं। बट द क्वेश्चन इज कि एक strong mindset को कैसे क्रिएट किया जाए। आज पांच मिनट के अंदर मैं आपको सिखाने के लिए जा रहा हूं एक ऐसा सीक्रेट जो आपकी मदद करने वाला है strong mindset को क्रिएट करने के लिए। Hi friends, I am Sneh Desai, life coach and business coach. दोस्तों, फिलहाल अभी मैं दुबई में हूं और लोग मुझसे एक कॉमन क्वेश्चन करते हैं, एंड that is कि कैसे मैं अपना एक रूटीन मेंटेन कर पाता हूं इतने सारे ट्रैवलिंग के दौरान, कैसे मैं अपना माइंडसेट ठीक रख पाता हूं। And the answer to that is actually very simple, but लोगों को लगता है कि उसके लिए कुछ खास करने की जरूरत है, कोई स्पेशल खाना खाना पड़ता है, कुछ स्पेशल चीज करनी पड़ती है। पीपल एक्सपेक्ट कि मैं बताऊंगा इसके अंदर meditation and so many different things, but मैं आपको आज एक ऐसा सीक्रेट देने के लिए जा रहा हूं कि जो शायद आप कनेक्ट नहीं कर पाओगे कि यार इसको और माइंडसेट को क्या लेना देना है। And the answer to that is कि अगर आप एक strong mindset रखना चाहते हैं देन एक्सरसाइज रेगुलरली। अब आप सोच रहे होंगे कि एक्सरसाइज और माइंडसेट, बिकॉज ज्यादातर लोग एक्सरसाइज किस चीज के लिए करते हैं? People do exercise for weight loss, people exercise के थोड़े वो you know डोले शोले बन जाए, या फिर पीपल एक्सरसाइज कि भाई मैं अच्छे शेप में आ जाऊं, राइट, अच्छा दिखूं, यंग रहूं। बट ये सच है दोस्तों कि ये सारे बेनिफिट्स तो मिलते ही है एक्सरसाइज के द्वारा, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि एक्सरसाइज करने से जब आप वजन उठाते हैं, जब आप कार्डियोवास्कुलर एक्टिविटी करते हैं, जब आप अपने आप को पुश करते हैं, तो उसका इम्पैक्ट इवन यहां पर भी आता है। क्योंकि जितना आप पेन ले पाएंगे, सोरनेस ले पाएंगे, जितना आप जिम के अंदर या एक्सरसाइज में अपने आप को पुश कर पाएंगे, उतना ही ज्यादा आपका माइंडसेट पावरफुल होते जाएगा। सबसे पहले तो ये आपके मूड को एनहांस करता है। इसका सिंपल सा एग्जांपल ये है कि then when you exercise तो आपके बॉडी में ब्लड फ्लो आता है, ब्लड फ्लो की वजह से you feel good. Along with that वो डोपामाइन सेरोटोनिन रिलीज करता है, सो अगेन एक एड्रेनालाइन रश भी आ रहा है, तो ये सारी चीजें भी आपको अच्छा महसूस करवाती है। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब आप you know वो आठ काउंट नहीं हो रहे लेकिन अपने आप को पुश कर रहे दस काउंट करने के लिए, अब आप थक चुके हैं, उसके बाद भी आप अगला सेट ले रहे हैं, तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं एक strong mindset को क्रिएट करने में, आपका जो टॉलरेंस एबिलिटी है उसे बढ़ाने में आपकी मदद करता है। अब सवाल आता है कि इतने बिजी स्केड्यूल में आप कैसे एक्सरसाइज कर सकते हैं और मैं कैसे मैनेज कर पाता हूं, तो answer to that is very simple.
जब आप रात को सोने के लिए जा रहे हो उससे पहले ही डिसाइड कर लो कि कल आपको एक्सरसाइज किस वक्त पे करनी है और अपने पूरे दिन को एग्जैक्टली वैसे ही स्केड्यूल करो। सो फॉर एग्जाम्पल, आज शाम को मेरा एक सेमिनार होने के लिए जा रहा है स्पीक एंड गेट रिच का, शाम को सात से दस। तो मैं क्या करूंगा कि शाम को मुझे वक्त नहीं मिलने वाला है, सो मैं आज दोपहर में वर्कआउट कर लूंगा जो मैंने कल से ही प्लान कर लिया था। द पॉइंट इज कि जब मालूम है कि आपको एक्सरसाइज का वक्त नहीं मिलेगा, फॉर एग्जाम्पल मैं अभी दुबई में हूं और कल संडे के दिन सोलह अप्रैल को दोपहर में साढ़े तीन से साढ़े छह दुबई टाइम के मुताबिक यहाँ पर मेरा एक फिजिकल प्रोग्राम है स्पीक एंड गेट रिच का, एक ऑनलाइन आज शाम को है और कल दुबई में फिजिकल है। तो मैं कल सुबह एक्सरसाइज करूंगा और अगर अदरवाइज मैं अगर पूरा दिन ऑफिस में बिजी हूं तो मैं शाम को एक्सरसाइज करूंगा। You know the point is कि आपको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, ये मान करके कि पूरे दिन में आपके पास चौबीस घंटे नहीं है, पूरे दिन में सिर्फ आपके पास तेईस घंटे हैं, एक घंटा एक्सरसाइज के लिए आपको निकालना है। अब चाहे वो आप योगा कर लीजिए, वॉक कर लीजिए, एरोबिक्स पसंद है आपको, जिम पसंद है, जो आप कंफर्टेबल समझ रहे हैं, but each and every day ऐसा कोई दिन ना हो जब आपने एक्सरसाइज ना किया हो, ऐसा कोई दिन ना हो जब आपने अपने आप को पुश ना किया हो। बिकॉज एक रूल याद रखना, जब आप अपने बॉडी को पुश कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप अपने माइंड को पुश कर रहे हैं, यहीं से सारी एक्टिविटी संभव हो पाती है। तो अगर आपको एक strong mindset को क्रिएट करना है तो क्या करना है, चैट बॉक्स में लिखिए, कमेंट में अभी लिखिए exercise regularly. Come on everyone, write it down, exercise regularly. अगर आपको ये पांच मिनट का सेशन मजेदार लगा है तो सेव करो, इसे वापस सुनो, शेयर करो और मेरे पेज पर इसीलिए कनेक्टेड रहना है क्योंकि अब रेगुलरली मैं आपको ऐसे पांच मिनट के सेशंस देने वाला हूं जो आपकी जिंदगी को बेहतर कर सकता है। All the best guys.